वॉल्केनिक इरप्शन मतलब तबाही। जी हाँ, नॉर्मली वॉल्केनिक इरप्शंस को हम लोग डिस्ट्रक्शन से ही जोड़ के देखते हैं, लेकिन क्या आपको ये पता है कि कई बार इसके फ़ायदे भी होते हैं? जैसे कि आप हमारा deccan plateau का फॉर्मेशन ही देख लो। तो दोस्तों, सदर्न इंडिया में लोकेटेड जो हमारा deccan plateau है ना, ये कुछ और नहीं बल्कि ऐसे ही कई सारे वॉल्केनिक इरप्शंस की देन है। मेरा नाम है शिवम और आपका स्वागत है पी डब्ल्यू OnlyIAS के इस एनिमेशन सीरीज में, जहां पर आज के लिए हम लोग deccan plateau के फॉर्मेशन को समझने की कोशिश कर रहे हैं। deccan plateau India का सबसे बड़ा प्लेट्यू है जो इंडिया के सदर्न और वेस्टर्न पार्ट में फैला हुआ है और इसका फॉर्मेशन मेनली वॉल्केनिक एरप्शन से हुआ है, जिसे हम लोग आज इसी वीडियो में समझ लेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें और deccan plateau को समझें, पहले प्लेट्यू को समझ लेते हैं कि आखिर प्लेट्यू किस चिड़िया का नाम है। प्लेट्यू एक तरह का फ्लैट टॉप एलिवेटेड लैंडफॉर्म होता है जिसकी ऊंचाई इसके सराउंडिंग एरिया से थोड़ी ज़्यादा होती है। प्लेट्यूज मेनली दो तरह के हो सकते हैं, पहला है डाइसेक्टेड प्लेट्यू और दूसरा है वॉल्केनिक प्लेट्यू। डाइसेक्टेड प्लेट्यू का फॉर्मेशन अर्थ के क्रस्ट के अपर मूवमेंट के कारण होता है। जाहिर सी बात है, अर्थ के क्रस्ट का ये upper side movement tectonic plate के कोलिजन की वजह से होता है। यूनाइटेड स्टेट्स में लोकेटेड कोलोराडो प्लेट्यू इस तरह के प्लेट्यू का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, जो आज भी पॉइंट थ्री सेंटीमीटर्स पर ईयर के स्पीड से राइज कर रहा है। डाइसेक्टेड प्लेट्यू का फॉर्मेशन होने का प्रोसेस माउंटेन्स फॉर्मेशन जैसा ही है, लेकिन इसमें एक खासियत ये है कि माउंटेन से बिल्कुल अलग प्लेट्यूज का टॉप ना फ्लैट होता है और इनका हाइट भी माउंटेन के जितना उतना ऊंचा नहीं होता है। प्लेट्यू का फॉर्मेशन छोटे-छोटे लेकिन बहुत सारे वॉल्केनिक इरप्शन से होता है। इस तरह के वॉल्केनिक इरप्शन से निकले लावा लैंड सरफेस पर जमा होने लगते हैं और एक लंबे टाइम पीरियड के बाद ये एक एलिवेटेड प्लेटफॉर्म यानी प्लेट्यूज का फॉर्म ले लेते हैं। इंडिया में लोकेटेड मालवा और हमारा deccan plateau भी वॉल्केनिक प्लेट्यू के ही एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ आपको एक बात बता देते हैं कि चाहे एक प्लेट्यू किसी भी तरीके से बना हो, लेकिन इसका फाइनल शेप बहुत सारे फैक्टर्स जैसे कि रेनफॉल, विंड और वाटर इरोजन, ह्यूमन एक्टिविटीज़, ऐसे कई सारी चीज़ों से डिटरमाइन होता है। हाँ, एक बात और भाई, ऐसा नहीं है कि प्लेट्यूज केवल लैंड सरफेस पर ही पाए जाते हैं। दुनिया में ऐसे बहुत सारे प्लेट्यूज हैं जो डीप सी ओशन में भी सबमर्ज्ड हैं, जिन्हें हम लोग ओशनिक प्लेट्यूज कहते हैं। साउथ वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में लोकेटेड ऑन्टोंग जावा प्लेट्यू सी के अंदर पाए जाने वाला सबसे बड़ा ओशनिक प्लेट्यू है। खैर, ये तो बात हो गई प्लेट्यूज के बारे में। अब आइए अपने मुद्दे पर आते हैं और देख लेते हैं कि इंडिया का सबसे बड़ा प्लेट्यू यानी कि deccan plateau का फॉर्मेशन कैसे हुआ। Formation of Deccan plateau. जैसे कि हमने पहले ही डिस्कस किया कि deccan plateau इंडिया का सबसे बड़ा प्लेट्यू है जो अप्रोक्सीमेटली पाँच लाख स्क्वायर किलोमीटर से भी ज़्यादा का एरिया कवर करता है। deccan plateau सदर्न और वेस्टर्न साइड में ऐसे टोटल अप्रोक्सीमेटली एट स्टेट्स में फैला हुआ है, और इसका फॉर्मेशन मेनली बेसाल्टिक रॉक से हुआ है। जरा कमेंट सेक्शन में बताना कि ये मोटा मोटा एट स्टेट्स आपको कौन सा दिख रहा है। deccan plateau का average elevation mean sea level से लगभग लगभग 600 मीटर का है और यहाँ लोकेटेड हाईएस्ट पीक का नाम है डोडा बेटा पीक। इसकी हाइट अप्रोक्सीमेटली 2600 मीटर से 2600। deccan plateau की लोकेशन की बात करें तो ये नर्मदा रिवर के सदर्न साइड में ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट्स के बीचों बीच लोकेटेड है। इसका फॉर्मेशन वॉल्केनिक इरप्शन से तो हुआ ही है, लेकिन ये लावा का एक नहीं बल्कि कई सारे लेयर से मिलकर बना हुआ है और इसीलिए हम डेक्कन ट्रैप के नाम से भी जानते हैं इसे। अब हम deccan plateau के फॉर्म होने के प्रोसेस को और इसके हिस्ट्री को थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। deccan plateau का फॉर्मेशन आज से करीब 60-70 मिलियन ईयर्स पहले क्रिटेशियस पीरियड में हुआ था, जब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट ना नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही थी। इसी ट्रैवल के दौरान इंडियन सब कॉन्टिनेंट के साउथ वेस्टर्न साइड में एक के बाद एक कई सारे वॉल्केनिक इरप्शन हुए। ये वॉल्केनिक इरप्शंस करीब थर्टी थाउजेंड ईयर्स तक चलते रहे, चलते रहे, लगातार चलते रहे और यही इरप्शन deccan plateau के फाउंडेशन का बेसिस भी बना। डेक्कन ट्रैप का पहला लेयर बनता है जब कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की वजह से Indo Australian plate African plate से अलग होकर नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में ट्रैवल करना शुरू कर देती है। अफ्रीकन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के बीच डेवलप हुए क्रैक से जो लावा बाहर आता है ना, उसी से deccan plateau का पहला लेयर तैयार होता है। यहाँ आपको एक बात ध्यान देने की ये है कि ये जब भी इरप्शंस वगैरह हो रहे होते हैं ना, लेकिन उसके साथ साथ इंडियन ऑस्ट्रेलियन प्लेट का नॉर्थवर्ड मूवमेंट रुकता नहीं है, वो चलता ही रहता है। इसके बाद इसका दूसरा लेयर बनता है रीयूनियन हॉटस्पॉट से निकले लावा के सॉलिडिफाई होने से। जियोलॉजिकल लैंग्वेज में अर्थ के अंदर अपर मैंटल के उस एरिया को हॉटस्पॉट कहते हैं जहां से हॉट मैग्मा अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करके वॉल्केनो का फॉर्मेशन करता है और इसके थ्रू बाहर सरफेस पर आने की कोशिश करता है। आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं कि ये रीयूनियन हॉटस्पॉट आज के इंडियन ओशन में ही लोकेटेड है भाई। रीयूनियन आइलैंड के ठीक नीचे ही ये हॉटस्पॉट लोकेटेड है। यहाँ एक चीज आप देख पा रहे होगे कि ज़्यादातर वॉल्केनिक इरप्शंस एक्टिविटी इंडिया के वेस्टर्न कोस्टल साइड में ही है और वहाँ से लावा इवेंचुअली पूरे पेनिनसुलर इंडिया में फैल गया और समय के साथ सॉलिडिफाई होता गया, जिससे इस रीजन में deccan plateau का फॉर्मेशन हुआ। यहाँ नोटिस करने वाली बात एक और है कि अगर आप पेनिनसुलर इंडिया का क्रॉस सेक्शन देखेंगे ना, तो आप पाएंगे कि इसके वेस्टर्न सेक्शन की थिकनेस इसके ईस्टर्न साइड के कंपैरिजन में कहीं ज़्यादा है, जो इस बात की गवाही देता है चिल्ला चिल्ला के कि deccan plateau का फॉर्मेशन में हुए ज़्यादातर वॉल्केनिक इरप्शंस पेनिनसुलर इंडिया के वेस्टर्न साइड में ही हैं, जहां हम आज का महाराष्ट्र देखते हैं। खैर, इस तरह के लावा के मल्टीपल लेयर से बने होने के कारण deccan plateau मिनरल्स के रिजर्व के मामले में काफ़ी रिच है। यहाँ पर आयरन ओर, माइका, डायमंड्स और इसके साथ साथ गोल्ड भी पाया जाता है और इंडिया का फेमस कोलार गोल्ड माइंस इसी प्लेट्यू में लोकेटेड है। जियोलॉजिकली काफ़ी पुराना होने की वजह से यहाँ आर्कियन से लेकर धारवाड़, कडप्पा और गोंडवाना रॉक्स के टाइम्स के भी रॉक्स पाए जाते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज के लिए deccan plateau के हिसाब से इतना ही था आपके यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से। ऐसे ही और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ हम animations लेके आते रहेंगे आप सभी के लिए। तब तक के लिए जय हिंद।